नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं current affairs मिसलेनियस, यानी कि जो भी सब्जेक्टिव आपको current affairs हमारे YouTube Channel पे पढ़ाए जा रहे हैं, इसके अलावा भी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो छूट जा रहे थे उसे कवर किया जाएगा मिसलेनियस में। और अब से एवरी ट्यूसडे शाम को सात बजे आपको यह वीडियो मिलने वाला है। और जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं, वनडे एग्जाम खासकर अगर आप देखोगे तो वहां पर मिसलेनियस current affairs बहुत ज़्यादा होते हैं। जितने भी current affairs के क्वेश्चंस होते हैं उसमें मिसलेनियस काफ़ी अच्छा खासा होता है और उसे कवर करना बहुत ज़रूरी है। तो अब से प्रत्येक मंगलवार को शाम को सात बजे आपको मिसलेनियस के ये वीडियोस जो हैं वो मिलने वाले हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे इक्कीस मार्च से लेकर उनतीस मार्च तक के जितने भी इंपॉर्टेंट मिसलेनियस के current affairs हैं उन सभी को आज के इस लेक्चर में हम कवर करेंगे। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होगा तो इसे रेगुलरली आप फॉलो जरूर कीजिएगा। और बेहतर अगर स्कोर करना चाहते हैं और एग्जाम में आप बहुत अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो जितने भी सीरीज में वीडियोस चलाए जा रहे हैं उन सभी को आप प्रॉपर फॉलो करते रहिएगा। बार बार आपके कमेंट्स आ रहे थे कि इसका पीडीएफ कहाँ अवेलेबल होगा। पीडीएफ किसी भी माध्यम से कहीं भी किसी भी प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल नहीं कराया जाएगा। इसका पीडीएफ जो है इस मैगजीन में समाहित किया जा रहा है। तो मंथली मैगजीन आती है, मार्केट में अवेलेबल है, छत्तीसगढ़ के सभी प्रमुख किताब घरों में यह मैगजीन अवेलेबल है, तो वहां विजिट करिए और ये मैगजीन को प्राप्त कर लीजिए। हर महीने आएगा और उस महीने जितने भी आपने इंपॉर्टेंट current affairs पढ़ा है वीडियोस के माध्यम से उन सब का कंटेंट आपको यहीं पर मिलेगा। तो अगर कंटेंट आप बेहतर तरीके से कलेक्ट करना चाहते हैं, और ये मैगजीन की बहुत खास बात है, तो अगर आप बेहतर तरीके से प्रिपरेशन करना चाहते हो हाई क्वालिटी कंटेंट के साथ तो इस मैगजीन को प्राप्त जरूर करें। ठीक है, रेट भी बहुत नॉमिनल रखा गया है, ये लगभग चालीस से पचास रुपए में आपको अवेलेबल हो जाएगा। अधिक जानकारी चाहिए तो इस नंबर पे फोन कर लेना इस मैगजीन से रिलेटेड। इसके अलावा Competition Community से जुड़ना चाहते हो, बेहतरीन टीम के साथ प्रिपरेशन करना चाहते हो, बेहतरीन कंटेंट के साथ प्रिपरेशन करना चाहते हो, तो Competition Community के Mobile Application को इस क्यूआर कोड को स्कैन करके डाउनलोड जरूर करें, या फिर गूगल प्ले स्टोर पे डायरेक्ट आप विजिट करें, वहाँ Competition Community सर्च करें, उसके बाद भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए फटाफट डिस्कशन शुरू करते हैं। तो आज का जो हमारा सबसे पहला टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, स्विस ओपन दो हज़ार बाईस। दो हज़ार बारह के बाद पहली ऐसी भारतीय महिला बनी है पीवी सिंधु जिन्होंने स्विस ओपन दो हज़ार बाईस का ये टाइटल जीता है। तो इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के लिए, ध्यान रखिएगा। पीवी सिंधु ने स्विट्जरलैंड के बेसन में आयोजित Swiss open three hundred badminton tournament championship का खिताब जो है अपने नाम किया है। तो ये पहला पॉइंट हो जाता है जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। दूसरा पॉइंट याद रखिएगा कि फाइनल में इन्होंने किन्हें हराया, तो थाईलैंड की बुसानन ओगाम्बम रुंगफान, नाम बहुत डिफिकल्ट है, अगर ना याद हो तो सिर्फ स्टार्टिंग का नाम इनका याद रखना, थाईलैंड की बुसानन।
इन्हें फाइनल में पीवी सिंधु ने हराया है और हराकर स्विस ओपन 2022 का खिताब इन्होंने जीता है। और इस सीजन में यानी कि इस साल इनका यह दूसरा खिताब है। इसी साल इन्होंने एक और खिताब जीता है, उस खिताब का नाम है Syed Modi India international badminton championship. और ये कोई नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप नहीं है, इंटरनेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप है और इसे भी वर्ल्ड बैडमिंटन एसोसिएशन द्वारा ही कंडक्ट कराया जाता है, लेकिन इंडिया में। और इसका आयोजन वर्ष 2022 में कहां आयोजित किया गया था? तो फरवरी में इसका, जनवरी फरवरी में इसका आयोजन हुआ था आपका लखनऊ में। उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ, यहां इसका आयोजन किया गया था। और ये कोई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पे Syed Modi India international championship का इसका नाम नहीं रखा गया है, ये Syed Modi India international championship इसका नाम ही है। तो ये भी कंफ्यूजन आप मत रखिएगा। और इसकी शुरुआत जो है 2009 में किया गया था। ठीक, स्विस ओपन की हम बात कर रहे थे तो स्विस ओपन को जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? तो पहली भारतीय महिला खिलाड़ी का नाम है साइना नेहवाल। इनका भी नाम आप याद रखिएगा। अगर पूछा जाता है पहला खिताब किन्होंने जीता था, यानी कि पहली भारतीय महिला कौन है जिन्होंने इस खिताब को जीता था, तो साइना नेहवाल। सबसे पहले इन्होंने 2011 में जीता और उसके बाद 2012 का भी जो खिताब है वो साइना नेहवाल ने ही जीता था। और दूसरी भारतीय महिला बैडमिंटन खिलाड़ी हैं पीवी सिंधु, जिन्होंने स्विस ओपन 2022 को जीता है। क्लियर। इसके अलावा पीवी सिंधु से रिलेटेड कुछ और अदर फैक्ट्स को भी आप याद रखिएगा। जैसे इन्होंने दो ओलंपिक मेडल जीता है और ये पहली भारतीय महिला बैडमिंटन खिलाड़ी हैं जिन्होंने दो ओलंपिक मेडल जीता है। 2016 ओलंपिक में इन्होंने जीता था। ये कहाँ आयोजित किया गया था? तो रियो में आयोजित किया गया था। यहाँ इन्होंने सिल्वर जीता था। ठीक, और इसके बाद 2020 का टोक्यो ओलंपिक, इसमें भी इन्होंने सिल्वर जीता। तो दो ओलंपिक मेडल भी इन्होंने जीता है। तो पीवी सिंधु से रिलेटेड इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को याद रखिएगा, स्विस ओपन के बारे में याद रखिएगा, यहां से आपसे क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है। क्लियर। अगला जो टॉपिक है वो है योग महोत्सव 2022। आप लोगों को पता है कि पूरी दुनिया में विश्व योग दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून को प्रत्येक वर्ष जो है वो योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो अब ये योग महोत्सव क्या है? तो ट्वेंटी फर्स्ट जून से पहले जो 100 दिन होता है वो योग्य महोत्सव के रूप में मनाया जाता है, यानी कि इसका 100वां दिन जो होता है वो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। बात समझ आ रही है? तो योग महोत्सव 2022 का शुरुआत हो चुका है और योग महोत्सव जो है एक अभियान है जो कि 100 दिनों तक मनाया जाता है। जिस दिन अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है उससे पहले 100वां दिन ये शुरू हो जाता है। और इसके मनाए जाने के पीछे का अगर उद्देश्य आपको जानना है तो लोगों में योग के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए और इस दिवस को एक बड़ा रूप देने के लिए प्रत्येक वर्ष जो है योग महोत्सव के रूप में मनाया जाता है। और ये जो है 100 स्थानों पर आयोजित किया जाता है, 100 दिन होते हैं, 100 स्थान पर आयोजित किया जाता है और इसमें 100 संगठन भी शामिल होते हैं, अलग-अलग संगठन। क्लियर है। और यह अभियान जैसे मैंने आपको बताया 21 जून 2022 तक चलेगा। और इस अभियान का आयोजन किसके द्वारा किया जाता है अगर आपसे पूछा जाए तो आयुष मंत्रालय भारत सरकार द्वारा इसका आयोजन जो है योग महोत्सव का किया जाता है। अब यहां पर आपको अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को याद रखना होगा, क्योंकि आपसे यहां से भी प्रश्न पूछ सकता है। पहला पॉइंट, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून, जैसे मैंने स्टार्टिंग में भी बताया कि ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून को जो है प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। फर्स्ट योग दिवस कब मनाया गया था? तो ये मनाया गया था ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून आपका 2015 में ये पहला योग दिवस मनाया गया था। अब तीसरे पॉइंट पे आप ये याद रखिएगा कि यूनाइटेड नेशन के द्वारा इस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को अडॉप्ट कब किया गया? तो दिसंबर 2011 दिसंबर 2014 को अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मान्यता देने के लिए संयुक्त राष्ट्र की तरफ से 177 मतों के साथ जो है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को अडॉप्ट किया गया। यानी कि संयुक्त राष्ट्र के द्वारा 11 दिसंबर 2014 को एक प्रस्ताव पारित हुआ जिसमें यह कहा गया कि 21 जून को जो है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाएगा। एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा कि यह पहला ऐसा दिवस है जिसे कि सिर्फ 90 दिनों में ही यूनाइटेड नेशन के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई। और प्रस्ताव किसने रखा था? भारत ने रखा था, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रखा था। तो ये पहला एक ऐसा अंतर्राष्ट्रीय दिवस है जिसके प्रस्ताव को 90 दिनों के अंदर ही पारित कर दिया गया। वो दिवस का नाम क्या है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। ये भी याद रखिएगा। अब एक बात और याद रखिएगा कि 21 जून को ही अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस क्यों मनाया जाता है? तो 21 जून को ही अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस इसलिए मनाया जाता है क्योंकि पूरे साल का जो सबसे बड़ा दिन होता है वो 21 जून को होता है। और योग क्यों, योग दिवस क्यों मनाया जाता है? लोगों को जागरूक किया जाए योग के प्रति, इसलिए योग दिवस मनाया जाता है ताकि लोगों की जो आयु है वो दीर्घायु हो सके, यानी कि बहुत लंबे समय तक वो जी सके। और इसीलिए 21 जून को ही जो सबसे बड़ा दिन होता है, तो सबसे आयु, ज़्यादा आयु तक आप जिए, इसीलिए योग दिवस जो है 21 जून को ही मनाया जाता है। तो योग दिवस से रिलेटेड कुछ अदर्स जो फैक्ट्स हैं उसे आपको याद रखना होगा। क्लियर? अगला जो टॉपिक है वो है अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण मंत्रालय द्वारा।
राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में घोषित किया गया है 5 अक्टूबर को। यानी कि अब से प्रत्येक वर्ष जो है 5 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाया जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान रखिएगा, यहां से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। इससे पहले भी 5 अक्टूबर को डॉल्फिन दिवस मनाया जाता था, लेकिन उस, उसे स्वच्छ गंगा राष्ट्रीय मिशन द्वारा मनाया जाता था। लेकिन अब पर्यावरण की इस संस्था के द्वारा, जिसका नाम है national board of wild life के द्वारा यह मंजूरी दे दिया गया है कि अब राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाया जाएगा 5 अक्टूबर को। इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान में रखिएगा। किसके द्वारा मंजूरी दी गई है? तो केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय द्वारा, और इस मंत्रालय के अंतर्गत एक एजेंसी कार्य करती है जिसका नाम है national board for wild life, national board for wild life. इसी के द्वारा स्थायी रूप से स्थायी समिति के द्वारा फैसला लिया गया कि प्रत्येक वर्ष जो है 5 अक्टूबर को डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाया जाएगा। और यह दिन जो है जागरूकता पैदा किया जाएगा डॉल्फिन के प्रति, लोगों को समझाया जाएगा और लोगों के प्रति जागरूकता पैदा किया, लोगों में जागरूकता पैदा किया जाएगा और डॉल्फिन को संरक्षित करने के प्रति जो है लोगों में भाव व्यक्त किया जाएगा। और इसीलिए जो है 5 अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष डॉल्फिन के संरक्षण के उद्देश्य से जो है डॉल्फिन दिवस, राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाया जाएगा। ठीक, अब राष्ट्रीय डॉल्फिन डॉल्फिन से रिलेटेड, गंगा डॉल्फिन से रिलेटेड कुछ अदर फैक्ट्स भी याद रखना। राष्ट्रीय जलीय पशु कहा जाता है किसे? गंगा डॉल्फिन को। याद रखना, कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछा गया है, यहां से भी आपसे पूछा जा सकता है। इसका वैज्ञानिक नाम याद रखिएगा, तो इसका वैज्ञानिक नाम है प्लेटानिस्टा गैंगेटिका गैंगेटिका, ये इसका वैज्ञानिक नाम है। खोज कब किया गया था गंगा डॉल्फिन को? तो इसे आधिकारिक तौर पर वर्ष 1801 में खोजा गया था। और कहाँ कहाँ ये पाया जाता है? तो भारतीय उपमहाद्वीप जितने भी हैं यहाँ पर मैक्सिमम डॉल्फिन पाए जाते हैं। पूरे विश्व में अगर देखोगे तो 4000 प्रेजेंट टाइम पर डॉल्फिन की संख्या है। इसमें से 80% जो डॉल्फिन है वो भारतीय उपमहाद्वीप में पाए जाते हैं। आपके लिए एक प्रश्न यहाँ पर है कि भारतीय उपमहाद्वीप में कुल कितने देश आते हैं? देश का नाम लिखिए और नंबर भी लिखिए, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि इसे जो है आईयूसीएन के लुप्त प्राय प्रजाति में रखा गया आईयूसीएन के द्वारा। आईयूसीएन का मतलब क्या है? International Union for Conservation of Nature. इसके अकॉर्डिंग जो है लुप्त प्राय प्रजाति के रूप में डिफाइन किया गया है किसको? डॉल्फिन को। क्लियर बात है। अब यहां पर एक बात और ध्यान रखना, जैसे आईयूसीएन के द्वारा लुप्त प्राय प्रजाति के रूप में रखा गया। अब आईयूसीएन का काम क्या होता है? आईयूसीएन का काम होता है, जैसे इसके नाम से ही क्लियर है, इंटरनेशनल यूनियन है फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर, यानी कि नेचर को प्रोटेक्ट करने के लिए ये अलग अलग कैटेगरी में डिसाइड करते हैं जिसे संरक्षित किया जा सके।
अब इसका स्थापना कब किया गया आपसे पूछा जाए तो 1948 में इस एजेंसी की स्थापना की गई थी। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है तो याद रखिएगा। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो इसका हेडक्वार्टर है ग्लैंड में, और ये ग्लैंड कहाँ है तो स्विट्जरलैंड में है। आईयूसीएन से रिलेटेड इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को आपको यहां पर याद रखना होगा। अच्छा, कुछ और अदर फैक्ट्स याद रखिएगा। जैसे आपसे पूछा जाता है कि गंगा डॉल्फिन को राष्ट्रीय पशु कब घोषित किया गया, राष्ट्रीय जलीय पशु कब घोषित किया गया, कौन से वर्ष में, तो याद रखिएगा 2009 में। और भारत में डॉल्फिन को संरक्षित करने के लिए जो प्रोजेक्ट चलाया जा रहा था वो 2010 से 2020 तक चलाया जा रहा था और इसे अब आगे बढ़ाए जाने की बात कही जा रही है। और प्रोजेक्ट चलाया जा रहा था मतलब कि 2010 से 2020 के बीच में जो भी चीज़ें लागू की गई थी उसके अनुसार आप जिन क्षेत्रों में गंगा डॉल्फिन रहते हैं उस क्षेत्र में आप नाव नहीं चला सकते या फिर बड़े जहाज नहीं चला सकते या फिर आप उनका शिकार नहीं कर सकते, ये सब सारी चीज़ें जो हैं वो प्रतिबंधित था। ठीक है। और गंगा डॉल्फिन से रिलेटेड गंगा डॉल्फिन से रिलेटेड खास एक फैक्ट और याद रखना कि ये मीठे जल में ही प्रवास करता है। ठीक, और ये दृष्टि बाधित, दृष्टिविहीन भी कहा जाता है, यानी कि यह देख नहीं सकती। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। अगला टॉपिक है फीफा वर्ल्ड कप 2022 से संबंधित। फीफा का मतलब क्या है? Federation international de football association इसका पूरा नाम है। हेडक्वार्टर कहाँ है? ज्यूरिक में है। ज्यूरिक कहाँ है? स्विट्जरलैंड में। तो इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा। न्यूज में इसलिए है कि भारत की एक ऑनलाइन एजुकेशन का बहुत बड़ा प्लेट बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म जिसका नाम है बायजूस, ये भारत की पहली ऐसी कंपनी बनी है जो फीफा का ऑफिशियल पार्टनर यानी कि ऑफिशियल स्पॉन्सरशिप इसे मिला है बायजूस को। तो इसीलिए ये न्यूज़ में हो जाता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत की पहली ऐसी कंपनी जिसको ऑफिशियल स्पॉन्सरशिप मिला है फीफा फुटबॉल कप का यानी कि वर्ल्ड कप का, तो उसका नाम होगा बायजूस। याद रखिएगा कब? 24 मार्च को। ठीक, अब इसके साथ ही बायजूस फीफा से जुड़ने वाला पहला भारतीय कंपनी बन गई है। क्लियर है। अब आगे जो है फीफा वर्ल्ड कप 2022 से रिलेटेड भी आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये हो जाता है क्योंकि चांसेस यहाँ से ज़्यादा होते हैं क्वेश्चंस पूछे जाने के। जैसे फुटबॉल विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ किया जाना है, तो अरबियन कंट्रीज कतर में किया जाएगा और पहला ऐसा अरबियन कंट्री है जहां पर फीफा का वर्ल्ड कप आयोजित किया जा रहा है। कब से कब तक यह टूर्नामेंट आयोजित होगा? 21 नवंबर 2022 से 18 दिसंबर 2022 तक आयोजित किया जाना है। ठीक, और इसमें कुल 32 टीमें जो हैं वो हिस्सा लेने वाली हैं। फीफा से रिलेटेड जैसे मैंने आपको कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता रहा था, जैसे फीफा का फुल फॉर्म क्या है, Federation international de football association इसका फुल फॉर्म है। इसका स्टैब्लिशमेंट कब हुआ? 21 में 1904 को हुआ। इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, जैसे मैंने हेडक्वार्टर बताया तो ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। तो फुटबॉल से रिलेटेड, फीफा से रिलेटेड यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप याद रखिएगा। इसके अलावा कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन याद रखिएगा। जैसे फुटबॉल से संबंधित आपसे पूछा जा सकता है, एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि यह टूर्नामेंट किस खेल से संबंधित है। जैसे कोपा अमेरिका, कोपा अमेरिका अगर पूछा जाता है किस खेल से संबंधित है तो याद रखिएगा कोपा अमेरिका जो है वो फुटबॉल से संबंधित है। और कोपा अमेरिका प्रत्येक चार वर्ष में एक बार आयोजित किया जाता है। विश्व फुटबॉल कप भी चार वर्ष में एक बार आयोजित किया जाता है। और इसके अलावा एक और है बहुत ही प्रतिष्ठित खेल यूरो कप, ये भी चार वर्ष में एक बार आयोजित किया जाता है। तो कोपा अमेरिका 2021 आयोजित किया गया था पिछले साल। तो इसका फाइनल किसने जीता था? तो इसका फाइनल जीता था अर्जेंटीना ने, ये याद रखिएगा, अर्जेंटीना इसका फाइनल जीता था। अब यूरो कप की बात करें तो यूरो कप 2021 का फाइनल किसने जीता था? तो इटली ने 2021 का यूरो कप जीता था। ठीक, अब यहां पर फीफा से रिलेटेड आपका लेटेस्ट रैंकिंग पूछा जाए तो टेंथ फेब का फीफा का लेटेस्ट रैंकिंग रिलीज किया गया था, जिसमें फर्स्ट पोजीशन पे कौन है? बेल्जियम। दूसरे पोजीशन पे कौन है? ब्राजील। और इंडिया की रैंकिंग अगर आपसे पूछा जाता है तो इंडिया का रैंक है 104th, यानी कि 104 फीफा की रैंकिंग में। तो इस तरह से फीफा से रिलेटेड भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको यहां पर याद रखना होगा। ये करंट अफेयर का एक टॉपिक तो है ही, लेकिन इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके मोटिवेशन के लिए है। मोटिवेशन के लिए क्या है? अचीवर्स के लिए भी एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। और कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष जो है 24 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय अचीवर्स दिवस मनाया जाता है। और ये उनके लिए होता है जिन्होंने अपने जीवन में कुछ लक्ष्य निर्धारित किया है और उस लक्ष्य को उन्होंने अचीव किया है, या कुछ गोल उन्होंने टारगेट कर रखा था और उस गोल को उन्होंने प्राप्त किया है। तो ऐसे लोगों के लिए 24 मार्च का दिन इनके लिए सेलिब्रेशन का दिन होता है कि वो सोशल मीडिया पे या फिर किसी और अदर प्लेटफॉर्म पे या कहीं और हैशटैग अचीवर्स और जो भी उन्होंने अचीव किया उसका मेंशन करे। तो वो सेल्फ मोटिवेशन के लिए यह दिन जो है मनाया जाता है, जो जिन्होंने गोल तय किया था, जिन्होंने अपना टारगेट तय किया था, उस रूप में मनाने के लिए। तो ये इंपॉर्टेंट इसलिए है, बस आपके एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट ये है कि 24 मार्च को प्रत्येक साल जो है अचीवर्स दिवस मनाया जाता है, इंटरनेशनल अचीवर्स डे। तो आपके लिए ये जरूरी है, आप ये कभी नहीं भूलोगे, ये टॉपिक आप भूल ही नहीं सकते। अगर आपका गोल क्लियर है, अगर आपका टारगेट क्लियर है, आपने कुछ सोचा कि आपको अचीव करना है, तो आप इस डे को कभी नहीं भूलोगे। तो इसलिए याद रखना कि अगर आपने भी जो भी टारगेट कर रखा है, जो भी अचीव आप करना चाहते हैं या जो भी जीवन में प्राप्त करना चाहते हैं, तो एक 24 मार्च ये भी आएगा और जितना जल्दी हो सके उतना आएगा, जिस दिन आप भी सेलिब्रेट करोगे, प्राउडली सेलिब्रेट करोगे। ठीक, याद रखिएगा। चलिए, तो याद रखना 24 मार्च का दिन आपको भी एक दिन सेलिब्रेट करना है। और इसके बाद अगला जो टॉपिक है वो है एबल पुरस्कार 2022। और अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि एबल पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है, तो एबल पुरस्कार जो है मैथमेटिक्स क्षेत्र से संबंधित है। अमेरिकी मैथमेटिशियन डेनिस पार्नेल सुलिवन को जो है एलन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। तो ये याद रखिएगा कि किन्हें सम्मानित किया गया है, ये याद रखिएगा कि एलन पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है, पता होना चाहिए क्योंकि यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब इन्हें यह पुरस्कार क्यों दिया गया, तो मैथमेटिक्स में टोपोलॉजी विशेष रूप से इसके ज्यामितीय बीजगणित गतिशील पहलुओं पर बेहतरीन कार्य करने के लिए और इसमें बेहतरीन योगदान देने के लिए जो है इन्हें एबल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। टोपोलॉजी क्या है, तो टोपोलॉजी एक मैथमेटिक्स का आप पार्ट कह सकते हो, आप इसका एक क्षेत्र कह सकते हो। ये कुछ एग्जाम्पल है, जब आप ज्योमेट्री पढ़ते हो, ज्यामिति पढ़ते हो तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिलते हैं। तो ये सारे जो क्वेश्चंस होते हैं वो टोपोलॉजी के ही होते हैं। तो यहाँ इस क्षेत्र में बेहतरीन योगदान करने के लिए इन्हें जो है एबल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। और टोपोलॉजी जो है ना वो मैथमेटिक्स का आधुनिक युग का इसे खोज कहा जाता है, यानी कि इसे जो है 19वीं शताब्दी के अंत में ही खोजा गया था और इसका उदय हुआ था, आप कह सकते हो। तो एबल पुरस्कार के बारे में याद रखिएगा, कुछ और भी फैक्ट्स बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले हम इस पुरस्कार के बारे में ही जान लेते हैं। एबल पुरस्कार की अगर हम बात करें तो नॉर्वे के राजा एबल पुरस्कार प्रदान करते हैं प्रत्येक वर्ष, और उस व्यक्ति को दिया जाता है जिन्होंने मैथमेटिक्स के क्षेत्र में बेहतरीन योगदान दिया है। इस पुरस्कार का नाम निल्स हेनरिक एबेल के नाम पे रखा गया था, जो कि नॉर्वे के प्रसिद्ध मैथमेटिशियन थे, यानी कि गणितज्ञ थे। और इस पुरस्कार ने प्रसिद्ध नोबेल पुरस्कार से प्रेरणा लिया है और इसकी शुरुआत जो है वर्ष 2003 में किया गया था। तो ये तो बात हो गया एबेल पुरस्कार से संबंधित। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो आपको याद रखना है। मैथमेटिक्स का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है? मैथमेटिक्स का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है गणित के क्षेत्र में? तो ये कहा जाता है फील्ड्स मेडल को। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जाता है। फील्ड्स मेडल को जो है वो मैथमेटिक्स का नोबेल प्राइज कहा जाता है। लेकिन इसका कैटेगरी है, कैटेगरी ये है कि ये सिर्फ 40 वर्ष से कम उम्र के प्रतिभागियों को दिया जाता है जिन्होंने मैथ्स के क्षेत्र में बेहतरीन कार्य किया हो। पहला, इसकी शुरुआत कब हुआ, यानी कि स्टार्टिंग कब हुआ?
तो इसका स्टार्टिंग हुआ 1936 में। तो याद रखिएगा, मैथमेटिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है, फील्ड्स मेडल को कहा जाता है। इसके अलावा रामानुजन पुरस्कार भी मैथमेटिक्स के क्षेत्र में ही दिया जाता है। किस देश द्वारा दिया जाता है? इटली द्वारा दिया जाता है। ठीक, और 2021 का रामानुजन पुरस्कार किसे मिला? और 2021 का रामानुजन पुरस्कार किसे मिला? नीला गुप्ता। नीला गुप्ता, और ये कलकत्ता की रहने वाली है। ठीक, तो ये आप रामानुजन पुरस्कार के बारे में भी याद रख सकते हो। और रामानुजन पुरस्कार का भी एक कैटेगरी है कि ये 45 वर्ष से कम उम्र के युवाओं को प्रदान किया जाता है। हम्म, एक और फैक्ट याद रखिएगा कि फील्ड्स पुरस्कार जो है 4 वर्ष में एक बार दिया जाता है, और एबल पुरस्कार और रामानुजन पुरस्कार जो है वो प्रति वर्ष दिया जाता है। ठीक बात, चलिए आगे बढ़े। अगला है सुजलाम अभियान 2.0, इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। तो 22 मार्च को क्या मनाया जाता है? 22 मार्च को प्रत्येक वर्ष जो है अंतर्राष्ट्रीय जल दिवस मनाया जाता है, यानी कि विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। और इसी दिन केंद्रीय जल शक्ति मंत्री जो है गजेंद्र सिंह शेखावत द्वारा सुजलाम 2.0 कैंपेन को लॉन्च किया गया है। किस उद्देश्य के साथ में किया गया है? तो ग्रे वाटर मैनेजमेंट बेहतर तरीके से हो सके, इसी उद्देश्य के साथ में इस कैंपेन को शुरू किया गया है। इस कैंपेन की खास बात यह है कि 9 मंत्रालय जिनसे लोग जुड़े हुए हैं अलग-अलग क्षेत्रों में, और इस ग्रे वाटर मैनेजमेंट पर कैसी योजना बनाया जाए, कैसा प्रबंधन बनाया जाए, और इसी प्रबंधन पर परामर्श लेने के लिए इस 9 मंत्रालय के द्वारा भी हस्ताक्षर किया गया है सुजलाम 2.0 अभियान पर। तो अगर कितने मंत्रालय के द्वारा हस्ताक्षर किया गया आपसे पूछा जाता है तो 9 मंत्रालय के द्वारा। किसके द्वारा शुरू किया गया, कौन से मंत्रालय के द्वारा? तो जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा। सुजलाम 2.0 क्या है? तो ग्रे वाटर मैनेजमेंट से संबंधित एक कैंपेन है। इतने पॉइंट्स को याद रखिएगा। इसके अलावा ग्रे वाटर सुजलाम जो कैंपेन शुरू किया गया उसका एक थीम है, और इसका थीम है ground water making the invisible visible, यानी कि जो ग्राउंड वाटर आज के समय पर अदृश्य हो चुका है उसे दृश्य बनाना है ताकि वो देख सके। अब सवाल ये उठता है कि ग्रे वाटर है क्या? तो ग्रे वाटर जो आप घरों में यूज कर सकते हो, जो करते हो पानी नल से यूज करते हो, शॉवर से यूज करते हो, या फिर जो डेली यूज करते हो, वो नाली के माध्यम से किसी न किसी तरह से बाहर निकल जाता है, और इस पानी को एकत्रित करके इसका इस्तेमाल जो है आप अपने गाड़ी को वॉश करने में कर सकते हो, अपने गार्डन में कर सकते हो। और सुजलाम कैंपेन के तहत में इसे जो है ग्रे वाटर मैनेजमेंट को बढ़ावा देने के लिए सुजलाम कैंपेन को चलाया जा रहा है। अब सुजलाम कैंपेन 2.0 की अगर हम बात करें तो इसकी शुरुआत कब हुई? 22 मार्च को ही। अब 6 लाख घरों को टारगेट किया गया है, सॉरी 6 लाख गांवों को टारगेट किया गया है जहां पर इस तरह का मैनेजमेंट जो है वो बेहतर किया जा सके।
सुजलाम अगर हम वन पॉइंट की हम बात करें, जब शुरू किया गया था इस कैंपेन को, सुजलाम अभियान 1.0 की अगर हम बात करें, वो की अगर हम बात करें तो इसकी शुरुआत किया गया था अगस्त 2021 में, और इसके तहत लगभग 10 लाख गांवों में बहुत सारे गड्ढे खोदे गए थे जहां पर ग्राउंड वाटर का लेवल जो है वो बढ़ाया जा सके ग्रे वाटर मैनेजमेंट के तहत। इसके अलावा कुछ अदर फैक्ट्स भी याद रखिएगा कि ग्राउंड वाटर को इंक्रीज करने के लिए या फिर उसे बचाने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से और कौन-कौन सी पहल किया जा रहा है। तो इसमें से एक है आपका अटल भूजल योजना, इसके बारे में भी याद रखिएगा। हो सकता है आपसे यहां पर यह भी क्वेश्चन पूछे, अटल भूजल योजना, या फिर कहीं पर भी आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हो। अटल भूजल योजना के बारे में भी आप यहाँ पर अन्य याद रखिएगा। और इसके अलावा एक जल शक्ति अभियान के बारे में भी आप याद रखिएगा, यह भी ग्राउंड वाटर लेवल का इंक्रीज करने के लिए, उसे बढ़ाने के लिए या फिर उसे संरक्षित करने के लिए इस तरह से कैंपेन भी चलाए जा रहे हैं। अब जैसे विश्व जल दिवस जो मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 22 मार्च को मनाया जाता है और इसी दिन इस कैंपेन को शुरू किया गया। तो 22 मार्च को जो विश्व जल दिवस मनाया जाता है उसका थीम भी सेम है, यानी कि ground water making the invisible visible. ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है विश्व क्षय रोग दिवस यानी कि वर्ल्ड टीबी डे। ठीक, कब मनाया जाता है? तो 24 मार्च को ही मनाया जाता है, यह भी याद रखिएगा, 24 मार्च को मनाया जाता है। और इस विचार का प्रस्ताव जो है international union against tuberculosis and lung disease, एक एजेंसी है जो टीबी को काउंटर करने के लिए, इस पर रिसर्च करने के लिए बनाई गई है, उसी के द्वारा प्रत्येक वर्ष जो है 24 मार्च का यह दिन तय किया गया कि प्रत्येक वर्ष जो है 24 मार्च को विश्व टीबी दिवस मनाया जाएगा। और इस दिन को विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा भी मान्यता प्राप्त है, यानी कि चिन्हित किया गया है कि 24 मार्च का दिन ठीक है। अब 24 मार्च ही क्यों? तो 24 मार्च से रिलेटेड भी बहुत सारे फैक्ट हैं, क्योंकि 24 मार्च को जो है डॉक्टर रॉबर्ट कोच ने टीबी के बैक्टीरिया का खोज किया था। और कब किया था? 1882 में किया था। अब इसके जब 100 साल पूरा हुए थे, यानी कि 1982 में यह फैसला लिया गया कि अब से जो है प्रत्येक वर्ष 24 मार्च को डॉक्टर रॉबर्ट कोच द्वारा जो टीबी का जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया का खोज किया गया था, उसी के उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष 24 मार्च को जो है टीबी दिवस के रूप में मनाया जाएगा। अच्छा, एक अदर फैक्ट्स आपको पता है कि प्रत्येक साल ना वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार 1.54 मिलियन लोगों की जो मौत है पूरी दुनिया में वो टीबी की वजह से होता है।
यानी कि सांस के प्रॉब्लम की वजह से होता है। 1.4 मिलियन लोगों की मौत जो है वो इस वजह से होता है। और इस टीबी डे का 2022 का थीम भी याद रखिएगा, invest to end TB save life. ठीक है, चलिए अगला जो टॉपिक है वो है 23 मार्च। 23 मार्च को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि इसी दिन भगत सिंह, राजगुरु और सुखरे, सुखदेव को जो है हमारे क्रांतिकारी लोगों को फांसी दिया गया था। और फांसी कहाँ दिया गया था? तो लाहौर के सेंट्रल जेल में दिया गया था। याद रखिएगा, प्रश्न पूछा जा सकता है। इसी दिन जो है इन तीनों को फांसी दिया गया था, इसलिए प्रत्येक वर्ष जो है 23 मार्च को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब कुछ और अदर फैक्ट्स आपको यहां पर याद रखने होंगे। जैसे 23 मार्च को तो शहीद दिवस मनाया जाता है, लेकिन आपने पहले भी सुना होगा, कोई और शहीद दिवस के बारे में सुना होगा, जैसे 30 जनवरी को भी शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। किस लिए? क्योंकि इस दिन महात्मा गांधी जी की हत्या की गई थी गोली मारकर नाथूराम गोडसे द्वारा। तो इस दिन भी जो है वो शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। दो शहीद दिवस बहुत फेमस है, राष्ट्रीय स्तर पर मनाए जाते हैं, एक आपका 23 मार्च, दूसरा आपका 23 जनवरी। ये दो खासकर आप याद रखिएगा। तो इस तरह से जितने भी मिसलेनियस के टॉपिक थे पूरे हफ्ते भर में, जिसमें लगभग 20 से लेकर आपका 28-29 मार्च तक के था, उन सभी को कवर किया गया है। इसके अलावा आपके जितने भी सीरीज चलाए जा रहे हैं उसको प्रॉपर फॉलो करते रहिएगा। पीडीएफ मैंने फिर से बोल दिया है कि वो अलग से अवेलेबल नहीं होगा, वो मैगजीन में अवेलेबल होगा। तो आप लोग मैगजीन बहुत ही नॉमिनल प्राइस है, 40-50 रुपये उसकी कीमत रहती है, मार्केट में अवेलेबल है, आप वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं पीडीएफ वहाँ से। उसी में आपको जो है पूरे महीने भर में जितने वीडियोज़ रहेंगे और उनके जो कंटेंट रहेंगे पीडीएफ आपको वहीं मिल जाएगा। ठीक है, तो आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.